सोमवार को हुई महानगर पालिका की विशेष सभा में गड्ढों को लेकर सत्ता पक्ष और विपक्ष के बीच तीखी नोकझोंक देखी गई। चर्चा के दौरान जहां सत्ता पक्ष के कई पार्षदों की ओर से गत दो वर्षों में कोरोना की मार, राज्य सरकार से विकास निधि नहीं मिलने तथा बारिश के कारण गड्ढों की भरमार पर आपत्ति जताई, वहीं विपक्षी दलों के पार्षदों ने रखरखाव को लेकर अनदेखी किए जाने के चलते शहर की जनता को यह त्रासदी देने के आरोप लगाए। महानगर पालिका की विशेष सभा में चर्चा में हिस्सा लेते हुए कांग्रेस के वरिष्ठ पार्षद प्रफुल्ल गुड्डे ने कहा कि रोटरी के शहर में सड़कों पर चर्चा की अनुमति दी गई, यही सराहनीय है। सड़कें क्यों खराब होती है, यही सर्वप्रथम खोज का विषय है। यदि समय समय पर इनका रख रखाव होता है तो गड्ढे पड़ने की नौबत ही नहीं आ सकती है। यदि सत्ता पक्ष अपनी जिम्मेदारी निभाता तो जनता को यह गड्ढे देखने नहीं मिलते। उन्होंने कहा कि चर्चा में तत्कालीन स्थायी समिति के सभापतियों ने हिस्सा लिया, लेकिन सभी ने अपनी अपनी विकास फाइलों पर ही चर्चा की। गड्ढों पर दोनों ओर से किए जा रहे आरोपों पर जवाब देते हुए अधीक्षक अभियंता अजय पोहेकर ने कहा कि गत वर्ष कोरोना काल होने तथा इस मौसम में भारी बारिश के चलते गड्ढों को भरने का काम नहीं किया जा सका है। काम नहीं होने से 40 प्रतिशत गड्ढों में इजाफा हो गया। अब बारिश से राहत मिली है, जिससे 15 दिनों बाद गड्ढों को भरने की प्रक्रिया शुरू की जाएगी। चर्चा के दौरान वरिष्ठ पार्षद आभा पांडे ने कहा कि प्रशासन पर सत्ता पक्ष का नियंत्रण नहीं है। यही कारण है कि कई बार शिकायत के बावजूद उसका निवारण नहीं होता है। प्रशासन की ओर से केवल लीपापोती होती है। गड्ढों के कारण लोगों को दुर्घटनाओं का शिकार होना पड़ रहा है। गड्ढों के लिए बारिश का हवाला दिया जा रहा है, जबकि मार्च से ही इसका नियोजन करना चाहिए था। इससे समय रहते हुए अधिकांश हिस्सों के गड्ढे बुझाए जा सकते हैं, लेकिन इस ओर न तो प्रशासन का ध्यान रहा और न ही सत्ता पक्ष ने इसे गंभीरता से लिया है।